इस वीडियो में हम गंगा नदी पर संस्कृत भाषा में निबंध देखेंगे। हमने सतलुज, गोदावरी, यमुना इन तीनों पर भी ऐसे अपलोड कर दिए, यदि आपको ज़रूरत हो तो आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं गंगा नदी पर संस्कृत भाषा में निबंध। तो पहला और सबसे ईजीएस्ट हम गंगा नदी पर, गंगा नदी या गंगा माता भी कहा जाता है कई लोगों के द्वारा। भारतस्य राष्ट्रीय नदी गंगा नदी अस्ति। भारत की राष्ट्रीय नदी गंगा नदी है। भारतस्य सर्वाधिक दीर्घ नदी अस्ति। भारत की सबसे लंबी नदी है। गंगा नदी दक्षिण एशिया खंडे विद्यमाने भारत देशे प्रवहन्ति काचित्। जो गंगा नदी है वो भारत दक्षिण सा एका पवित्र नदी अस्ति। आपको जो भी इजी लग रहा है, यदि ये पॉइंट इजी लग रहा है तो इसको लिख सकते हैं और ये कॉमन सेंटेंस है। आप इसको यमुना में, सतलुज में और गोदावरी में किसी में भी इस पॉइंट को लिख सकते हैं। सा एका पवित्र नदी अस्ति, यह एक पवित्र नदी है। या तो इसके इसके ऑप्शनल में आप इसे भी लिख सकते हैं। ये ऑप्शन मैं इसलिए देता हूँ क्योंकि हर अलग-अलग लेवल के स्टूडेंट्स होते हैं, जैसे कुछ सिक्स्थ के, तो उसके लिए ये ऐसा सेंटेंस काफ़ी है। लेकिन वहीं कोई टेंथ और ट्वेल्थ का है तो उसके लिए ये वाला ऊपर वाला सेंटेंस ज़्यादा सही होगा। देवप्रयागत सा गंगा इति कथ्यते। जो देवप्रयाग है इसके आगे से इसको गंगा कहते हैं। प्रयागे यमुना संज्ञा संयाति। प्रयाग में जो दे जो प्रयाग है, प्रयाग, वहाँ पे जो गंगा है और यमुना का संगम होता है। स उत्तर भारते श्रुत्वा वंग वंगोपसागरम प्राप्नुवन्ति। यह उत्तर भारत से बहती हुई वंगोपसागर में जाती है। वंगोपसागरस्य समीपे सुंदरवनम् अस्ति तथा व्याघ्रं प्रमुख निवासस्थलम् अस्ति। आप चाहें तो इतना भी लिख सकते हैं। जो बांग्लादेश है <clears throat> सॉरी, जो बंगाल की खाड़ी है, बंगाल सागर भी कहते हैं जिसको संस्कृत भाषा में, बंगाल सागर, बंगाल सागर के समीप में एक सुंदर वन है और वहाँ व्याघ्र यानी जो बाघ होते हैं प्रमुख निवास करने वाले पशु हैं। गंगायाः तीरे अनेके हरिद्वार काशीदीनि पवित्राणि तीर्थस्थलानि सन्ति। जो गंगा द्वार के तट पर, यानी तट आप समझते हैं जो नदी का किनारा होता है, वहाँ पे कुछ कुछ घाट बनाए जाते हैं, उनको घाट कहा जाता है। लेकिन जो किनारा होता है at bank of the river English में कहा जाता है, उसी को मतलब वही तटे स्थल की यहाँ पे बात हो रही। तो जो गंगा नदी के तट पर, यानी गंगा नदी के किनारे एकदम तट के आसपास ही हरिद्वार काशी आदि पवित्र तीर्थ स्थल है। गंगा स्नानम सर्वाणि पापानि अपहरति मोक्ष मोक्षमपि ददाति इति जना मन्यते। गंगा नदी में सभी पापों का मो सभी पाप नष्ट हो जाते हैं ऐसा माना जाता है और मोक्ष खत्म, मोक्ष की प्राप्ति होती है और ऐसा लोग मानते हैं, मन्यते यानी माना जाता है।
एकदा ब्रह्मा विष्णु पाद धूलि संयोजित गंगा। तो कई बार क्या होता है, भगवान भी नहाने आ जाते थे पहले। भारत देश प्रा प्राकृतिक समृद्ध अस्ति, जो भारत देश है वो प्राकृतिक समृद्ध है। ये ऑप्शन यदि आप चाहें तो मैं इसको हटा भी सकता हूँ, ये आपको और इजी बनाने के लिए, क्योंकि हर एक लेवल का स्टैंडर्ड मेंटेन करना, यदि एट्थ क्लास के बच्चे को ये देंगे तो उसके टीचर्स ऐसा हो सकता है कि बोलें कि ये इजी इसलिए है। आपको यदि एट्थ क्लास में और आपको संस्कृत नहीं आती तो आप इसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि something is better than nothing. एकादशस्य पुण्य जलस्य स्रोत भारतीय पुण्य नदी, जो पुण्य जल का पुण्य जल का स्रोत है वो भारतीय पुण्य नदियाँ हैं। प्राचीन कालात् अस्माकं देशे पवित्र भावन्या पूज्यमाना एषा नदी इदानीम। प्राचीन काल में हमारे देश में इसको बहुत ही पूज्यमान नदी की तरह देखा जाता था। वैसे तो वर्तमान में भी देखा जाता है, लेकिन वर्तमान में लोग प्रदूषण भी करते हैं, इसलिए ऐसा है। और आप एक पॉइंट है जो कॉमन जो आप लिख सकते हैं, जैसे गंगा यमुना च भारतस्य सर्वाधिक प्रदूषित नदी नद्या स्तः नदियाँ हैं। सो I hope आपको समझ आएगा। So at last thanks for watching the video, please share the video as much as possible.